एक कहावत है कि बच्चे तभी बाप को पूछते हैं जब कोई जिल्वत हो डाड मुझे अपके मदद चाहिए जाकेट पहन लेता हूँ तीस साल बाद हमें भविष्य में एक जंग लड़नी है हमारा दुश्मन कोई इनसान नहीं है और हम जंग हार रहे हैं तो आपको हमारे साथ मिल कर लड़ना होगा मैं वापस जरूर आउंगा पापा तुमसे बहुत प्यार करते मिटा आज से साथ दिन बाद जब आप जंग लड़ने जाएंगे तो आप अपने देश के लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए लड़ेंगे ठीक तो हो ना क्या ठीक जंग पर जो जा रहा हूं वो बंद रखो कान खुले माफ करना वो मुझे घबराठ हो रही ना इसलिए ज्यादा नहीं तो 97 परसंट घबरा रहा है अब मजा आएगा भविश्य में स्वागत है तुम और तुम्हारा यूनिट अब 2021 में है ये तो हर जगा है हम उनका चारा है और वो भूखे है हमारा दुश्मन शातिर है बहुत तेज और हमारी सोच से ज्यादा ताकतवर एक खतरनाक चीज देखना चाहोगे वैसे तो जब से आया हूँ यहां खत्रही देख रहा हूँ फिर भी चलो देखा रहा हूँ अगली कुछ हफ़तों में इनसान इस धर्ती से गायब होने से बच सकते हैं हम कुछ भी कर ले कोई फाइदा नहीं है तुम वहला सोच रहा है मुझे उस बात पर यकीन है हम इस जंग को साथ मिलके रोकेंगें ताकि फिर कभी नहों अभी भी इस जंग को शुरूओने से पहले रोकने का एक मौका है दूसरा मौका सब की किसमत में नहीं होता छलनी कर दो मैं छुपने वाला नहीं हो बहुणके रखतूंगा उसमें तो गोलिया नहीं है हाँ पता है गोलिया नहीं है हम प्लेइन के अंदर बैठे हैं ना अगर कोली चल गई और छेद हो गया तो हम नीचे गिर जाएंगे यार